हेलो दोस्तों, welcome to accounting Seekho। दोस्तों, आज की यह वीडियो Business Organisation के सब्जेक्ट से है और इसमें हमारा न्यू चैप्टर है Promoter, कि Promoter क्या होता है, कौन होता है या और इसके फंक्शंस क्या-क्या होते हैं। आज की इस वीडियो में हम इसे डिटेल में समझेंगे। Business Organisation की और भी मैं बहुत सी वीडियोस बना चुका हूं, आप चैनल में जाकर इसकी प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करें। तो यहाँ Promoter की मीनिंग लिखी हुई है, सबसे पहले इसकी मीनिंग को समझते हैं। A promoter of a company is a person और a group of persons who came together with the objective of setting up a business. The promoter can be an individual, a firm and an association of a persons और अ कंपनी। तो इसका मतलब यह हुआ कि एक कंपनी का Promoter वो पर्सन या लोगों का एक ग्रुप होता है जो बिजनेस शुरू करने की सोच के साथ आगे बढ़ता है। ये जो प्रोमोटर्स होते हैं इनका मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि बिजनेस की प्लानिंग करना और उसे सक्सेसफुली इस्टेब्लिश करना। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि Promoter एक इंडिविजुअल भी हो सकता है जो अपनी प्लानिंग से बिजनेस को शुरू करता है, या फिर एक फर्म भी हो सकती है जिसमें एक ग्रुप ऑफ पार्टनर्स मिलकर बिजनेस का फाउंडेशन रखते हैं। और कभी-कभी लोगों का एक एसोसिएशन भी कंपनी शुरू करता है जिसमें कई लोग मिलकर अपने रिसोर्सेज और एक्सपर्टीज का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा एक कंपनी भी Promoter का रोल निभा सकती है जो दूसरे नए वेंचर्स को स्टार्ट करने में मदद करती है। तो इस तरह से ये जो प्रोमोटर्स होते हैं इनका काम सिर्फ बिजनेस आइडिया को सोचना ही नहीं होता है, बल्कि उस आइडिया को रियलिटी में लाने के लिए सारी लीगल और फाइनेंशियल फॉर्मेलिटीज़ को कंप्लीट करना भी होता है। ये जो प्रोमोटर्स होते हैं इनका मेन फोकस होता है कंपनी को रजिस्टर करना, पैसे को इकट्ठा करना और ज़रूरी रिसोर्सेज जो हैं उनको अरेंज करना या उनका अरेंजमेंट करना, जिससे कंपनी स्मूथली ऑपरेट हो सके। इसी में आगे और लिखा हुआ है, the promoter identifies the profitability of the idea by analyzing the opportunities available in that area. The promoter also analyzes the various resources required, amount of capital required and the degree of risk involved. तो इसका मतलब यह हुआ कि जो Promoter होता है उसका जो बिजनेस आइडिया है वह सबसे पहले बिजनेस आइडिया की प्रॉफिटेबिलिटी को समझता है, यानी क्या यह आइडिया सक्सेसफुल हो सकता है या नहीं। इसके लिए Promoter उस एरिया में अवेलेबल अपॉर्चुनिटीज़ को एनालाइज करता है, जैसे मार्केट डिमांड क्या है, कंपटीटर्स कैसे हैं और कितना पोटेंशियल ग्रोथ हो सकती है। तो जो Promoter है वो सिर्फ अपॉर्चुनिटीज़ को ही नहीं देखता है, बल्कि बिजनेस को शुरू करने के लिए कौन-कौन से रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी, कौन-कौन से रिसोर्सेज उसे चाहिए, उनका भी वो एनालिसिस करता है। जैसे कितना पैसा चाहिए, यानी कितनी कैपिटल लगेगी, कितने लोग चाहिए, रॉ मटेरियल्स, मशीनरी, टेक्नोलॉजी का क्या अरेंजमेंट होगा, साथ ही उस बिजनेस में कितना रिस्क इन्वॉल्व है, यानी अगर बिजनेस प्लान सक्सेसफुल नहीं होगा तो कितना नुकसान हो सकता है और उस नुकसान से कैसे डील किया जा सकता है। इन सब चीज़ों का एनालिसिस करके Promoter डिसाइड करता है कि बिजनेस को शुरू करना प्रॉफिटेबल होगा या नहीं, क्योंकि कोई भी बिजनेस ऐसे ही बिना सोचे समझे हम स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ों के बारे में ध्यान रखना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें एक Promoter ही करता है, एक Promoter ही एक बिजनेस को शुरू करता है। अब आइए आगे समझते हैं Functions of Promoter के बारे में कि एक Promoter के क्या-क्या फंक्शंस होते हैं, उसके क्या-क्या काम होते हैं। इसकी एक-एक हेडिंग यहाँ लिखी हुई है, इसे हम डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहला है identification of business opportunity, means business की जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको आइडेंटिफाई करना, उनकी पहचान करना। तो एक Promoter का पहला काम बिजनेस के लिए एक प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी को पहचानना होता है। इस प्रोसेस में Promoter मार्केट का एनालिसिस करता है और देखने की कोशिश करता है कि कौन से प्रोडक्ट्स या सर्विसेज की डिमांड ज़्यादा है या आगे हो सकती हैं। तो Promoter को यह देखना पड़ता है कि बिजनेस आइडिया मार्केट में कितना यूनिक है, क्या कंपटीशन होगा या नहीं और कितना होगा, और क्या उस आइडिया से अच्छी ग्रोथ आगे बढ़ सकती है या नहीं, या आगे मिल सकती है या नहीं, और साथ ही साथ उसमें हमें कितना प्रॉफिट मिल सकता है। तो यह सारी चीज़ों के बारे में सोचना या एनालिसिस करना होता है। अब जैसे एक Promoter को लगता है कि किसी एक सिटी में फूड डिलीवरी सर्विस की डिमांड बढ़ रही है, तो वो इस सेक्टर में बिजनेस शुरू करने की सोच सकता है। इसका दूसरा फंक्शन है डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन, तो डिटेल या विस्तार में जानकारी इकट्ठा करना। तो एक बिजनेस आइडिया को चूज करने के बाद Promoter उस आइडिया के हर एक एस्पेक्ट को इन्वेस्टिगेट करता है, जानकारी इकट्ठा करता है। इसमें Promoter यह देखता है कि बिजनेस शुरू करना फाइनेंशियल और ऑपरेशन टर्म्स में पॉसिबल है या नहीं, जो प्रोडक्ट या सर्विसेज प्रमोट करनी है क्या उसे बनाना या प्रोवाइड करना टेक्निकली पॉसिबल है या नहीं, साथ ही बिजनेस को शुरू करने और उसे चलाने के लिए कितना पैसा लगेगा और कितनी इन्वेस्टमेंट और प्रॉफिट की आगे उम्मीद है, मार्केट में डिमांड और सप्लाई का क्या रेशियो होगा, कितना कंपटीशन है और टारगेट कस्टमर कौन से होंगे। तो इस तरह इन सारी चीज़ों की एक डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन करता है, यानी जानकारी इकट्ठा करता है। नेक्स्ट है अप्रूवल ऑफ नेम, जो नाम रखना है उसका अप्रूवल लेना। तो जब Promoter डिसाइड कर लेता है कि बिजनेस को इस्टेब्लिश करना है, तो नेक्स्ट स्टेप जो होता है वो कंपनी का एक सुटेबल नेम को चूज करना होता है। तो कंपनी का नाम ऐसा होना चाहिए जो यूनिक हो और किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मैच ना करता हो। तो Promoter को आरओसी यानी रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास यह अप्लाई करना होता है और जो नाम रखना है उसके दो तीन ऑप्शन भी दिए जाते हैं ताकि एक नाम अप्रूव ना हो तो दूसरे को कंसीडर किया जा सके। और जो रजिस्ट्रार है उसको इंश्योर करना पड़ता है कि जो नाम चूज़ किया गया है वो लीगली परमिसेबल है और किसी भी दूसरी कंपनी के ट्रेडमार्क राइट्स को वैलिएट ना करता हो। दोस्तों, ब्रांड और ट्रेडमार्क के बारे में भी हम आगे के वीडियोस में समझेंगे। नेक्स्ट है अपॉइंटमेंट ऑफ प्रोफेशनल्स, प्रोफेशनल्स की नियुक्ति। तो दोस्तों, एक कंपनी को इस्टेब्लिश करते वक्त जो Promoter है उसको कई प्रोफेशनल्स की मदद चाहिए होती है जो उन्हें लीगल, फाइनेंशियल और टेक्निकल मैटर्स में गाइड कर सके। इन प्रोफेशनल्स में legal advisers, accountants, auditors, bankers और भी कई सारे लोग शामिल हो सकते हैं। तो ये लोग कंपनी को रजिस्टर करने, कैपिटल रेज करने, लीगल डॉक्यूमेंट्स बनाने और सारी फॉर्मेलिटीज़ को कंप्लीट करने में मदद करते हैं। फॉर एग्जांपल, Promoter एक सीए यानी चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट करता है जो कंपनी के फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स और ऑडिटिंग का ध्यान रखेगा, और एक लॉयर जो लीगल डॉक्यूमेंट्स और कॉन्ट्रैक्ट्स बनाने में मदद करेगा। नेक्स्ट है प्रिपेयरिंग नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स, जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको प्रिपेयर करना या तैयार करना। तो Promoter को कंपनी के रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स बनाने पड़ते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स होते हैं जैसे एमओए यानी मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, इसके बारे में भी मैं बता चुका हूं। तो इसमें कंपनी का पर्पस, ऑब्जेक्टिव और कौन से एरिया में बिजनेस करेंगे, ये सारी चीज़ें लिखी हुई होती हैं। दूसरा होता है एओए यानी आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, इसमें कंपनी के इंटरनल रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं, जैसे कंपनी कैसे ऑपरेट करेगी, डिसीजन मेकिंग प्रोसेस क्या होगा और शेयर होल्डर्स के राइट्स क्या होंगे, सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई होती हैं। और तीसरा होता है प्रॉस्पेक्टस। अगर कंपनी पब्लिक से पैसा रेज करना चाहती है तो प्रॉस्पेक्टस बनाना होता है जो इन्वेस्टर्स को कंपनी के बारे में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है। तो इस तरह अलग-अलग इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं और इन्हें प्रिपेयर करना ज़रूरी होता है। तो इसमें Promoter का नेक्स्ट और लास्ट फंक्शन है arrangement of company office, company की ऑफिस को बनाना है, उसका अरेंजमेंट करना। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एक कंपनी को इस्टेब्लिश करने के लिए एक रजिस्टर्ड ऑफिस का होना बहुत ज़रूरी होता है, जहां से सारे ऑपरेशंस मैनेज किए जाते हैं। तो Promoter को ऑफिस का सेटअप करना पड़ता है जो कंपनी का लीगल एड्रेस बनेगा। इस ऑफिस में कंपनी के डॉक्यूमेंट्स, रिकॉर्ड्स और कम्युनिकेशन हैंडल किए जाते हैं। ऑफिस का अरेंजमेंट जो है वो टेम्परेरी भी हो सकता है जब तक कंपनी का अपना परमानेंट ऑफिस सेटअप नहीं हो पाता है। तो इस तरह दोस्तों एक Promoter के यह सारे फंक्शंस होते हैं। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि Promoter के ये फंक्शंस बिजनेस की फाउंडेशन रखने में मदद करते हैं, जिससे कंपनी जो है वह स्मूथली और लीगली इस्टेब्लिश हो सके और फ्यूचर में प्रॉफिटेबल ऑपरेशंस कर सके। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और Business Organisation की प्लेलिस्ट को भी ज़रूर चेक करें, वहाँ आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you.